नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है वीडियो को शेयर करें, इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ आपने बहुत सारी वीडियो से किया होगी जिसमें आपको अक्रोट के गुण बताएगा है लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में अक्रोट के फैदे बताऊंगा और खाने की विधी बताऊंगा तो आज जान लेते हैं इस वीडियो में क्या खास है अगर आप ताकत बढ़ाना चाहते हैं अपनी और दिमाग को तेज़ बनाना चाहते हैं और जोडों को दर्द को ठीक करना चाहते हैं तो आप अक्रोट का सेवन करें यह आपको ज़्यादा से ज़्यादा फैदे पहुचा सकता है अगर आप अक्रोट खा रहें उसके बाद भी आपको फैदा नहीं हो रहा है आपको कहीं न कहीं अक्रोट खाने के तरीके में प्रॉब्लम हो रही है अगर आप हेल्ट टिप्स में जो मैं आपको ये नुक्स के बता रहा हूँ आप इसका इस्तिमाल करेंगे आपको इससे सरीर से फुर्ती और ताकत भी मिलेगी और दर्द का नाज होकर आपका सरेट चमकदार दिखेगा आईए इस से पहले जान लेते हैं कि अक्रोट के फैदे क्या क्या है नमबर एक अक्रोट खाने से हमें वजन घटाने में सहायता मिलती है अगर आप भी वजन घटाना चाहते हैं तो अक्रोट का सेवन के लिए बहुत फैदे मंद है दूसरा अक्रोट खाने से हम अपने आपको रिलेक्स मैसूस कराते हैं और नीन भी कजब की आती है अक्रोट खाने से हमारा दिल एक्टिव रहता है इससे फरपूर मात्रा में एंटि आक्साइड होते हैं जो दिल को एक्टिव बनाए रखते हैं नमबर चार अक्रोट खाने से हम मदमय के खत्रे से बचाव कर सकते हैं तो फिर खाना जरूरी है ना नमबर पांच अक्रोट खाने से हमारा दिमाग तेज हो जाता है इसलिए लोग अक्रोट को प्रेन फूड भी कहते हैं क्योंकि अक्रोट में विटामिन E होता है अगर आज से ही अक्रोट का सेवन सुरू करते हैं तो हो सकता है आप कैंसर से बच सकें अक्रोट खाने से हमारी लाइब बढ़ती है और हमारे जीवन में और जार रहती है 8. करवती मैलाओं के लिए अक्रोट खाना बहुत फैदेमंद है क्योंकि इससे बच्चे को अलर्जी नहीं होती है और पोसक टथ भी मिल जाते हैं 9. अक्रोट खाने से चिंता यानि तनाव भी कम हो जाता है और सरीर का लेट पेसर भी नियंतरित रहता है 10. अक्रोट खाने से मैलाओं के इस्तन, सुडॉल और स्वस्थ रहते हैं 11. नियमित रूप से अक्रोट खाने से हमारी हड़ियां मजबूत और स्वस्थ रहते हैं 12. अक्रोट के नियमित सेवन से इस पर्स काउंट बढ़ता है इसलिए इसका खाना जरूरी है नमबर 13 नियमित रूप से अक्रोट खाने से बाल और इसकिन दोनों ही हेल्दी रहते हैं भाईयों ये सब तोते फैदे अक्रोट को खाने के अब हम जान लेते हैं इसकी विडियों को कैसे खाना है आप 15 ग्राम अक्रोट लेकर एक गलास दूद में डाल कर उबालना सुरू करिए उबालने के बाद पिसी हुई मिसरी मिला लीजिए ध्यान रहे कि चीनु जो आजकल बाजार में आती है वो नहीं डालनी है मिसरी को पीस लीजिए वो डालनी है अभी इससे दो चार केसर की पतियां डाल लीजिए इसको अच्छे से उबालने दीजिए अभी इस मिसरन को सुहाता और सुहाता गर्म गर्म पिये ये सक्ति वर्धक है दूसरा नुप्टा भी जान लीजिए आठ अक्रोट की ग्रियां चार बदाम की ग्रियां तस मुनक्का वीज निकाल कर ये तीनों एक साथ खा कर उपर से गर्म गर्म दूद मिसरी मिला हुआ पीजिए ये जवानों और बुरूप के लिए अत्यां सक्ति भार देगा तो भाईयों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जो बताएं वीडियो को जादा से जादा लाइक करें शेयर करें इसे मुझे बहुत जादा खुशी मिलेगी तो अब मैं चलता हूँ ओके बाई बाई